Hello guys, welcome back to the Ayurveda channel. Hope you guys are doing well. So आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर होगा वो हमारा सुश्रुत निदान का अष्टम अध्याय जो है मूढ़ गर्भ निदान पे होगा। प्रीवियसली हमने वन से लेके सेवन चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं और जिसको हमने सुश्रुत निदान प्लेलिस्ट के नाम से हमारे प्लेलिस्ट में चैनल पे आप विजिट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है सुश्रुत निदान के प्लेलिस्ट में, वहाँ पे भी जाके प्रीवियसली सेवन चैप्टर्स आप पढ़ सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे हमारे एट्थ चैप्टर जो कि है मूढ़ गर्भ निदान। तो ये टॉपिक आप सभी ने अपने प्रॉफ में पढ़ा होगा थर्ड ईयर में प्रसूति तंत्र में, तो ये चीज़ आप लोग इससे ऑलरेडी इंट्रोड्यूस्ड हैं, बट कुछ चीज़ें जो मैं बताने वाली हूँ वो आप अपने पेज के टॉप पर लिख लेंगे। तो सबसे पहले आप लिखेंगे सुश्रुत ने मूढ़ गर्भ के कितने भेद बताए हैं। तो सुश्रुत ने सबसे पहले बताए हैं चार भेद। तो ये चीज़ चार भेद कौन से हैं इसको विस्तार से हम आगे जानेंगे। अभी के लिए आप इतना लिख लीजिए कि आचार्य सुश्रुत ने मूढ़ गर्भ के कितने भेद बताए हैं, वो है चार। वो कौन से चार भेद हैं मैं यहाँ पे आपको नाम मेंशन कर देती हूँ। कील, प्रतिखुर, बीजक और परिध। ये चार भेद है जो आचार्य सुश्रुत ने मूढ़ गर्भ के बताए हैं। फिलहाल के लिए हम इतना जानेंगे, आगे उसके लिए फुल डिस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे। फिर हम देखेंगे मूढ़ गर्भ की गति क्या है। मूढ़ गर्भ की गति बताई है आठ गति। टोटल मूढ़ गर्भ की गति बताई है आठ। तो ये भी आप लिख लेंगे। और एक चीज़ यहाँ पे बताई है मूढ़ गर्भ का संग। मूढ़ गर्भ का संग जो होता है वो तीन बताया है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आपको चैप्टर स्टार्ट होने से पहले जानना था, तो ये आप यहाँ पे टॉप पे अपने यहाँ पे जो स्पेस है यहाँ पे आप लिख लेंगे। फिर बढ़ते हैं आगे हमारे मूढ़ गर्भ के हेतु के बारे में। अकॉर्डिंग टू आचार्य सुश्रुत मूढ़ गर्भ के क्या क्या हेतु होते हैं देखेंगे हम श्लोक नंबर थ्री में। तो आप यहाँ देखेंगे ग्राम में धर्म, यान वाहन, ऊर्ध्वगमन, प्रखलन, प्रपतन, प्रपीड़न, धावन, अभिघात, विषम शयासन, उपवास, अभिघात, रूक्ष, कटु तिक्त भोजन, शोक, अतिसार सेवन, शोक है अतिक्षार का सेवन करने से अतिसार, वमन, विरेचन, प्रखलन, अजीर्ण, गर्भ, अषाद प्रभृत, इन सब के कारण से क्या होता है, गर्भ का मूढ़ गर्भ होता है। और जो चीज़ आप हाईलाइट करेंगे वो ये चीज़ है फल मीव वृत्त बंधन आदि अभिघात विशेषा। ये क्या है, फल मीव वृत्त बंधन आदि अभिघात विशेषा। हम नीचे विमर्श में देखेंगे। सबसे पहले स्त्री संभोग, तांगा, रथ या आदि यान पर, ऊंट आदि पर सवारी करने से, मार्ग में चलने से, पाँव के फिसल के गिरने से, ऊंचे से गिरने से, भीड़ में दबने से, जोर से दौड़ने से, उदर पर चोट लगने से, ऊंचे नीचे बिस्तर पर सोने से, उकड़े बैठने से, ये आप हाईलाइट करेंगे। उत्कुट आसन में बैठने से, अधिक उपवास करने से, मल मूत्र आदि के वेगों को धारण करने से, अत्यंत अत्यधिक रूक्ष कटु तिक्त और क्षार द्रव्यों का सेवन करने से, मरोड़ करके दस्त आने से, वमन विरेचन, झूलना, अजीर्ण, गर्भ गिरने वाले द्रव्य का सेवन करने से, ये सारी चीज़ें होती हैं। फिर यहाँ पे जो ये मैंने आप लोगों को हाईलाइट करवाया है, फल में वृत्त बंधन आदि अभिघात विशेषा, ये चीज़ क्या है? ये चीज़ ये है, जैसे आप जानते हैं हम कोई भी फल होता है, ठीक है, समझ लीजिए आप कोई भी फल है, ठीक, तो मिनट इरेज हो गया, हम्म, समझ लीजिए ये एप्पल है, ठीक है, ये एप्पल है, अगर आप इसको बाहर से पत्थर से मारेंगे या फिर किसी भी पत्थर या फिर लकड़े से आप इसको यहाँ पे अब चोट करेंगे, अभिघात करेंगे, मतलब ऐसे तेज से मारेंगे तो ये फल टूट के गिर जाता है। तो उसी के रेफरेंस में बताया फल में वृत्त बंधनादि अभिघात विशेषता की, जैसे कि फल जो होता है उस पर हम लोग बाहर से पत्थर से चोट मारते हैं या फिर डंठल से उसको करते हैं तो वो टूट के किस प्रकार गिरता है, उसी प्रकार जो होता है गर्भ भी गर्भाशय से छूट कर नीचे आता है, गिरता है नीचे, ठीक। तो ये चीज़ यहाँ पे फल मीव वृत्तनादि अभिघात विशेषा, ये चीज़ आप हाईलाइट करेंगे। ये पूछ सकता है, ये वर्ड देखिए कि किस रेफरेंस के लिए यूज़ किया है, तो आपको ये याद होना चाहिए किसके लिए यूज़ हुआ था, ये मूढ़ गर्भ के लिए यूज़ हुआ था। फिर बढ़ते हैं आगे मूढ़ गर्भ के लक्षण की तरफ। मूढ़ गर्भ के लक्षण में आपको सबसे पहले ये देखना है, श्लोक नंबर चार देखेंगे, सविमुक्त बंधनो गर्भाशय अतिक्रमणीय यकृत प्लीहा आंत्र विवर्ण्य संक्रमण कोष्ठ संक्षोभ। ये वर्ड आप हाईलाइट करेंगे, क्या होगा, कोष्ठ में संक्षोभ होगा। तो मैं स्टार्टिंग से बताती हूँ। सविमुक्त बंधनों, जब क्या कहते हैं गर्भ जो होता है अपने बंधनों से विमुक्त होता है तब वो गर्भाशय का अतिक्रमण करता है। तो गर्भाशय से निकलकर माता के यकृत प्लीहा और आंत्र जो कि गर्भ वृद्धि जनन दबाव से ऊपर उठ गए थे, इनके साथ, एक मिनट, हाँ, इनके साथ या इनके व्यवहार से नीचे की ओर गिरता हुआ कोष्ठ में संक्षोभ उत्पन्न करता है। तो ये बताए गर्भाशय होता है जो कि गर्भाशय, जब आपने पढ़ा होगा जब गर्भाशय में गर्भ बड़ा होता है तो ऊपर के ऑर्गन्स पे थोड़ा सा दबाव पड़ता है। तो वही चीज़ बताया कि यकृत प्लीहा और आंत्र जो गर्भाशय वृद्धि जनन के दबाव से ऊपर उठ गए थे, जब ये गर्भ नीचे आएगा तो क्या होगा, ये भी सब ऑफकोर्स नीचे होंगे। तो यही चीज़ बताया कि जब ये होता है तो कोष्ठ में क्या होगा, संक्षोभ उत्पन्न होगा। ये चीज़ आप हाईलाइट करेंगे, क्या होगा, कोष्ठ में संक्षोभ। तो आप ये चीज़ हाईलाइट करेंगे। यहाँ नीचे विमर्श में देखते हैं, नीचे की ओर गिरता हुआ कोष्ठ में संक्षोभ उत्पन्न करता है। तो आप ये वर्ड हाईलाइट करेंगे, केवल कोष्ठ संक्षोभ, ठीक है। फिर यहाँ पे बताया गया है तस्य जठर संगो, यहाँ पे आप देखिए कोष्ठ में संक्षोभ उत्पन्न करने के बाद क्या होगा, ये चीज आप यहाँ पे लिख लेंगे कि अगर कभी क्वेश्चन आता है कि मूढ़ गर्भ में कौन से वायु के विगुण होता है, तो आप ये चीज लिखेंगे अपान वायु के विगुणता के कारण ये होता है। तो यहाँ पे वही चीज लिखा है कि कोष्ठ में जब वो संक्षोभ उत्पन्न करता है, तस्या जठर संगो बाद अपानो मूढ़ा, और ये क्या करेगा, अपान वायु जो होता है कोष्ठ में सॉरी अपान वायु के मूढ़ होता है और क्या उत्पन्न करता है, पार्श्व बस्ती शीर्ष उदर योनि में शूल। कहाँ पे शूल उत्पन्न करता है, ये चीज भी आप हाईलाइट करेंगे। पार्श्व बस्ती शीर्ष उदर योनि शूल अनाह मूत्र संग, क्या क्या होगा नीचे विमर्श में देखिए। पार्श्व बस्ती शीर्ष उदर और योनि में शूल अनाह मूत्र की रुकावट उत्पन्न करता है, ठीक है। तो यही चीज इसमें इंपॉर्टेंट थी कि पार्श्व बस्ती में क्या करेगा, शूल उत्पन्न करेगा। तो आप ये चीज भी हाईलाइट कर लेंगे कि क्या हाँ क्या होता है, कब क्या होता है, कोष्ठ में शोभ उत्पन्न करता है, अपान वायु मोड़ होता है, और क्या होगा, पार्श्व बस्ती शीर्ष उदर योनि में शूल और मूत्र संग। फिर यहाँ पे आप हाईलाइट करेंगे ये वाले वर्ड विगुण अपान सम्मोहितम। जैसे मैंने बताया कि अपान वायु विगुण होता है जिसके कारण ये होता है। आप नीचे विमर्श में पढ़ेंगे, उस स्त्री के जठर में प्रक्षोभ प्रक्षोभ से अपान वायु मूढ़ होता है, पार्श्व बस्ती शीर्ष उदर योनि में शूल उत्पन्न अना रुकावट करता है, उपद्रव को उत्पन्न कर स्राव के साथ तरुण। अब जब को आपको पता है कि वो इन सब में पीड़ा उत्पन्न करेगा, तो जब गर्भ जो होता है अपने स्थान से क्या होगा, विमुक्त हो जाएगा, तो जब नीचे आएगा तो क्या होगा, साथ में ब्लड भी आएगा। तो वही बताया कि रक्त स्राव होता है। वही गर्भ कुछ काल बाद बढ़कर अनुचित तरीके से अवतरित होकर अपथ्य में आकर बाहर न निकले और अपान वायु के वैगुण्य से मूर्छित हो जाते, तब उसे क्या कहते हैं, यहाँ देखेंगे, तब उसे मूढ़ गर्भ कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ उसके लक्षण बताएंगे। अब इसमें आपको क्या क्या याद रखना, वापस से देख लिए। इसमें आपको याद रखना है कि जब गर्भ अपने गर्भाशय से विमुक्त होता है तो क्या करेगा, यकृत प्लीहा आंत्र में क्या करेगा, उसके साथ नीचे आता है, फिर कोष्ठ में संक्षोभ उत्पन्न करता है। फिर कहाँ कहाँ शूल उत्पन्न होगा, पार्श्व बस्ती शीर्ष उदर योनि में शूल उत्पन्न होगा, अना होगा, मूत्र संग होगा। और कौन सा वायु विगुण होगा, अपान वायु के विगुणता के कारण। बस इतनी चीजें आपको केवल यहाँ पे याद रखनी है। फिर आगे बढ़ते हैं मूढ़ गर्भ के भेद। अब जैसे मैंने इंट्रोडक्शन के टाइम पे आप लोगों को बताया था, आचार्य सुश्रुत ने मूढ़ गर्भ के कितने भेद बताए थे, चार भेदों का वर्णन किया था। वो कौन से कौन से चार भेद थे, पहले ही मैंने बताया था, लेकिन अब यहाँ पे देखेंगे अच्छे से। ततः स कीला प्रतिखुरो बीजका परिध इति, ये चार भेद हैं, कील, प्रतिखुर, बीजक और परिध। तत्र ऊर्ध्व, अब इसमें से कील, प्रतिखुर, बीजक, परिध क्या है वो अच्छे से देखेंगे। तत्र ऊर्ध्व बाहु सिरा पादो योनि मुखम निरुद्ध कील इव सकीला। तो क्या होता है, आपको पता है कील क्या होता है? कील वही होता है जो हम, जो कील होता है दीवार में ठोकते हैं, वही चीज़। उसका आप लोगों को शेप पता होगा, ऊपर से फ्लैट होता है वो और नीचे से ऐसा होता है, ठीक है। तो ये कील ऊपर से जो फ्लैट होता है, अब इसी प्रकार सेम हमारा गर्भ का भी हाल होता है। जैसे ये योनि का मार्ग है, अब योनि के मार्ग में जो बच्चा होता है उसका जो होता है पीछे का बैक पोर्शन ये होता है, उसका हाथ, पैर और सिर ऐसे नीचे योनि के मार्ग में कील के समान जो होता है क्या करेगा, कील के समान जो होता है वो अवरुद्ध करता है, तो इसीलिए इसको जो होता है कील का है। तो आपको ये बताइए बच्चे का बैक है, ये सिर, हाथ और पैर यहाँ योनि के मुख में कील के समान जो होता है अवरुद्ध करता है, तो इसीलिए उसको कील कहा है। तो उसी चीज़ को विस्तार से नीचे विमर्श में देखेंगे। अपान वायु की विगुणता से कील प्रतिखुर बीजक परिधि मूढ़ गर्भ के चार भेद होते हैं। इनमें जो गर्भ हस्त, सिर और पाँव को ऊपर की ओर रखकर योनि मार्ग को कील की तरह अवरुद्ध कर देता है उसे हम कील कहते हैं, ठीक है। फिर दूसरा यहाँ पे आप देखेंगे निसृता हस्त पाद सिरा काय संगी प्रतिखुरा। प्रतिखुर में क्या बताया है नीचे विमर्श में देखेंगे। जिस गर्भ के हाथ पैर और सिर निकल जाए किंतु शरीर के मध्य भाग योनि में रुक जाता है उसको हम क्या कहते हैं? प्रतिखुर। जैसे निसृता मतलब बाहर कौन आ रहा है? हस्त पाद और सिर, निसृता बाहर आ रहा है हस्त पाद सिर। काय संगी प्रतिखुरा, काय मतलब जो बॉडी बीच मध्य भाग होता है शरीर का वो फंस जाता है, बाकी हाथ पैर और सर जो होता है यो बच्चे का वो निकल जाता है, केवल मध्य भाग फंसता है, तो वो चीज़ क्या है? प्रतिखुर है। फिर यहाँ पे देखेंगे बीजक क्या है। बीजक है यो निर्गच्छत्यो सिर भुजा स बीजका। तो यहाँ पे क्या बताया है, जिस गर्भ का एक हाथ, एक मिनट, जिस गर्भ का एक हाथ और सिर बाहर निकल आवे उसे बीजक कहते हैं। मतलब यहाँ पे क्या बताया, जैसे अब आप ये देखिए, ये सॉरी हाँ ये देखिए ये योनि मार्ग है, ठीक है। अब बच्चे का एक सर और ये बॉडी, ये नीचे दो पैर हैं, एक हाथ ये बाहर निकल गया है और एक ये हाथ अंदर है। तो ये योनि के मुख से एक सिर और एक हाथ निकल जाए केवल, और पीछे की बॉडी और दो पैर और एक हाथ अंदर ही रह जाए, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम बीजक कहते हैं, ठीक है। तो आप इस प्रकार याद रखेंगे कि बच्चे का केवल एक सिर और एक हाथ निकल रहा है बाहर, बाकी अंदर के शरीर, शरीर जो था अंदर ही है, तो वो चीज़ क्या है? बीजक है। फिर यहाँ पे परिध बताया है, यस्तु परिध इव योनि मुख आवृत्त तिर्यस्ते सब परिध इति चतुर्विधो भवति के भाषणते, ठीक है। तो इसमें क्या बताया है, जो गर्भ परिध की तरह से आकर योनि मुख को रोक लेता है वो परिध। अब जैसे आपको पता है परिध मतलब जैसे ये योनि का मुख है, अब ये जो गर्भ होता है वो आके इसी पूरे को अवरुद्ध कर ले, उसको हम क्या कहते हैं? परिध कहते हैं, ठीक है। तो ये चार भेद था, आपको एकदम अच्छे से याद होना चाहिए। इसके क्या क्या लक्षण हैं, किस तरीके से क्या चीज़ बाहर आ रही है, क्या चीज़ अंदर रह रही है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से याद रखनी है। फिर बढ़ते हैं आगे। फिर आचार्य सुश्रुत ने यहाँ पे बताया है उपयुक्त चतुर्विध भेद ठीक, चतुर्विध भेद ठीक नहीं है, क्योंकि जब विगुण अपानवात से पीड़ित व अगर अपत्य मार्ग में अनेक प्रकार से जाता है तब संख्या चार ही निश्चित नहीं कर सकते। अब यहाँ पे आचार्य सुश्रुत ने यह बताया कि कि यहाँ पे बताया कि अपानवात की विगुणता से उसके चार भेद बताएं। जैसे आप हम ये कह सकते हैं अगर कोई भी चीज़ है अगर वायु की वजह से वो कहीं जा रही तो ज़रूरी नहीं है कि वो ऊपर ही जाए या नीचे ही जाए या वाम जाए या दक्षिण जाए, ये ज़रूरी नहीं, वो कहीं पे भी जा सकती है, कहीं पे भी। तो ये बताया आचार्य सुश्रुत ने कि उसके जो चार भेद हैं वो निश्चित नहीं होते हैं, वो निश्चित नहीं है, वो और भी जगह जा सकती है। बट अगर एग्जाम में आया आपको कि मूढ़ गर्भ के कितने भेद हैं तो आपने पीछे चार ही पढ़े हैं तो आप चार ही लिखेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे बताया है मूढ़ गर्भ के भेद। अब ये भेद हम तो पीछे चार पढ़ चुके, प्रतिखुर, बीजक, परिध और कील। लेकिन यहाँ पे जो भेद है हमने क्या पढ़ा था स्टार्टिंग में कि ये जो होता है उसकी गति होती है। गति कितनी थी? आठ। तो यहाँ पे टोटल कितनी आपको दिख रही है? आठ प्रकार। तो आठ क्या होती है? गति होती है। या आपने पिछली बार प्रसूति तंत्र में भी पढ़ लिया है, ठीक है। ये सारी गतियाँ आपने पिछली बार प्रॉफ में थर्ड ईयर में होता है प्रसूति तंत्र, उसमें भी पढ़ लिए होंगे। तो बट यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे देखिए आपको दिखा दिख रहा होगा नीचे विमर्श में, इनमें कोई पहली गति क्या है, इनमें कोई गर्भ दोनों टांगों से योनिमुख में आता है। तो क्या बताया, पहला ये जो बच्चा है, मतलब सॉरी जो गर्भ है वो क्या करते हैं, दोनों टांगों से नीचे योनि के योनिमुख, मतलब दोनों टांगों से आता है नीचे। तो पहली गति तो ये हो गई। दूसरी गति देखते हैं, दूसरी गति में क्या बताया, कोई गर्भ एक टांग को संकुचित करके एक ही टांग से योनि मुख में उतरता है। तो जैसे ये योनि का मार्ग है तो केवल वो गर्भ है वो एक टांग को संकुचित मतलब मोड़ लिया है अंदर की तरफ और एक टांग से आ रहा है, ठीक है। तो ये दूसरा गति है। फिर तीसरी गति में क्या बताया, तीसरी गति में बताया है कोई गर्भ टांगों और शरीरों को टेढ़ा करके स्फिग भाग से तिरछे रूप में आता है। जैसे ये योनि है, वो गर्भ जो होता है वो ये सॉरी ये गर्भ जो होता है वो नीचे आ रहा था लेकिन उसने दोनों टांगों को टेढ़ा कर लिया। अब वो कौन सा पार्ट पहले उसका नीचे आएगा, स्फिग पार्ट आएगा, स्फिग पार्ट से वो नीचे आता है। तो ये तीसरी गति हो गई। फिर चौथी गति क्या बताई है, चौथी गति ये बताई है कोई छाती, पार्श्व और पृष्ठ इनमें से किसी एक हिस्से से आकर योनि द्वार को अवरुद्ध कर स्थित हो जाता है। छाती, पार्श्व और पृष्ठ इन तीनों में से किसी एक हिस्से से वो आकर योनि मार्ग को अवरुद्ध कर देता है। ये हमारी चौथी गति है। पांचवी गति क्या है, कोई गर्भ सिर को अंदर या पार्श्व की ओर झुकाकर एक बाहु से आता है। कोई गर्भ सिर को अंदर या पार्श्व की ओर झुकाकर एक बाहु से आता है, मतलब एक शोल्डर से प्रेजेंटेशन होता है उसका। फिर यहाँ पे छठी गति बताइए, कोई गर्भ सिर को टेढ़ा कर बाहुओं से, मतलब सिर जो ये योनि है, गर्भ जो होता है सिर को टेढ़ा कर लेगा, सिर्फ पहले क्या होगा उसका शोल्डर प्रेजेंटेशन होगा, ये सिर है, ठीक है, सिर को अगर वो यहाँ पे टेढ़ा कर लिया तो पहला क्या आएगा उसका शोल्डर प्रेजेंटेशन होगा पहले, ठीक है। तो ये चीज़ है, सिक्स्थ है। सेवन्थ, कोई मध्य भाग को टेढ़ा करके दोनों हाथ, पैर और सिर से आता है, जैसे ये है, ठीक है, ये गर्भ है, मध्य भाग को उसने ऐसे टेढ़ा कर लिया, पहले क्या आएगा, सिर्फ दोनों हाथ आ रहा है और दोनों पैर और एक सिर आ रहा है, ठीक है। तो पहले वही से मध्य भाग को उसने टेढ़ा कर लिया, तो इस प्रकार से आ रहा है, तो ये चीज़ हो गई। सेवन्थ एट्थ क्या है, कोई एक टांगों से पायु को दबाकर दूसरी टांग से, मतलब एक टांग को दबाकर दूसरी टांग से योनि मुख की ओर आता है। इस तरह यहाँ पे संक्षेप में आठ प्रकार बताए गए हैं। तो ये चीज़ आप अच्छे से पढ़ लेंगे। फिर यहाँ पे देखेंगे जो हमने ऊपर आठ गति पढ़ी है, जो फुल लाइन में दी थी, उसको एक वर्ड में बताया है। पहले हमने क्या पढ़ा था, दोनों टांगों से आ रहा है, फिर एक टांग मोड़ दे रहा था, तो वही चीज़ यहाँ पे है। स्फिक पाद्यो है, फिर पाद्यो है, फिर पार्श्व अवतरण है, फिर जटिला जटिलोदय है, ये सारी चीज़ें हैं, आप यहाँ पे नीचे देख लेंगे। हम बढ़ते हैं आगे। अब आचार्य सुश्रुत ने बताया है कि ये जो हमने आठ गति पढ़ी है, इनमें से कौन सी गति जो होता है साध्य है, कौन सी असाध्य, किसकी चिकित्सा नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे ऊपर, यहाँ पे आचार्य सुश्रुत ने बताया है कि पूर्व में पढ़े हुए आठ मूढ़ गर्भ के जो हमने गति पढ़ी थी, यहाँ पे प्रकार है बट वो गति होता है, ठीक है। मैं अंतिम के जो दो प्रकार थे वो असाध्य हैं। अब अंतिम के कौन से दो प्रकार थे पीछे चल के देखते हैं। अंतिम के दो प्रकार मतलब सेवेंथ और एट्थ, तो यहाँ पे देखेंगे सेवेंथ और एट्थ कौन से हैं। कोई मध्य भाग को, जैसे मैंने बताया था कि कोई मध्य भाग को टेढ़ा कर रहा था, दोनों हाथ दोनों पैर और सिर से आ रहा था, ठीक है, तो वो एक गति हो गई। एट्थ मंथ हो गया, कोई एक टांग से पायु को दबाकर दूसरी टांग से योनिमुख में, ये हमारी एट्थ वाली हो गई, ये सेवन। तो ये दोनों गति जो होती है आचार्य सुश्रुत ने असाध्य बताए हैं। शेष में भी अगर ये दोनों गति को छोड़ के अन्य भी कोई गति हो रही है, लेकिन उसमें भी कोई कंडीशन है कि अगर स्त्री अपने इंद्रिय के अर्थ को ग्रहण नहीं कर पा रही है, आक्षेप, योनि भ्रंश, योनि स्राव, मक्कल, श्वास, कास, भ्रम, इन सारे लक्षणों से पीड़ित है, तो भी वो गति कैसी होगी, असाध्य होगी। जरूरी नहीं कि सिर्फ सेवन्थ और एट्थ, सेवन्थ एट्थ के अलावा भी अगर कोई गति है जिनमें ये लक्षण मिल रहे हैं स्त्री में, तो वो सारी गति भी जो होती है असाध्य बताई गई है आचार्य सुश्रुत ने। फिर बढ़ते हैं आगे, यहाँ पे प्रसव के कारण के बारे में वर्णन किया है। प्रसव का कारण के लिए यहाँ पे बताया है, श्लोक देखेंगे नाइन्थ और टेंथ। कालस्य परिणामेन मुक्तम वृत्तांत यथा फलम प्रपद्यते स्वभावेन न अन्यथा पित्त पतितृध्रुवम। तो यहाँ पे क्या बताया, काल के परिणाम से या फिर स्वभाव के कारण किसी भी गर्भ का जो होता है प्रसव होता है। या तो काल के मतलब जब जैसे कोई भी काल होता है, सॉरी जैसे कोई भी चीज कोई भी चीज़ है वो अपने टाइम से बड़ी होती है, तो वही कहते हैं को मतलब काल के उससे या फिर स्वभाव से गर्भ का प्रसव, जिस तरह समय के परिणाम के कारण पक्व फल अपने अब यहाँ पे पता है जैसे एक कोई भी कच्चा फल है, ठीक है, वो अभी डंठल पे है, लेकिन जब वो पक जाएगा तब तो वो पक के नीचे गिरेगा। तो उसी प्रकार काल के परिणाम से वो जैसे फल पक जाता है और नीचे गिर जाता है, मुक्त हो जाता है डंठल से, उसी प्रकार काल के परिणाम से तथा स्वभाव से गर्भाशय से गर्भ अपने बंधनों से बंधनों से पृथक होकर जन्म लेता है। तो आपको ये याद रखना है कि काल परिणामेन और स्वभावेन, इन दो कारणों की वजह से गर्भ जो होता है अपने गर्भाशय से विमुक्त होकर अपने बंधनों से जन्म करता है। तो जैसे कि यहाँ पे डंठल फल के लिए बताया, पक्व फल का, तो ये चीज़ आप यहाँ पे लिखेंगे, हाईलाइट करेंगे काल परिणामेन और स्वभावेन, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें अब आप पढ़ने वाले हैं, इसको बहुत बड़े ध्यान से आप देखेंगे। अब यहाँ पे बताया है गर्भ विच्युति क्या है। गर्भ विच्युति के लिए यहाँ पे बताया है, श्लोक देखेंगे इलेवेंथ वाला, कृमि वात अभिघातस्तु तदेव उपद्रुताम फलम तत् तत्पत्य काले अपि यथा तथा स्यात् गर्भ विच्युति। तो ये आप देखेंगे कृमि वात अभिघात, इन सब के कारण जो होता है, आप देखेंगे जिस प्रकार कृमि वात और आघात के कारणों से वही फल अकाल में बिना पके गिर जाता है। एक होता है फल पक के गिरता है, वो नॉर्मल प्रसव होता है कि जैसे फल जो होता है अपने काल से पक के गिर जाता है तो वो अच्छा है, लेकिन जब वो बिना काल के बिना टाइम के अगर वो गिर जा रहा है, क्यों गिर जा रहा है, उसका रीज़न ये बताया कि या तो उसमें कीड़े लग जाएंगे, दूसरी बात या तो बहुत तेज़ हवा का झोंका आएगा, वायु आएगा, उसके कारण ही गिर जाएगा। तीसरी चीज़ बताया कि बाहरी अभिघात, या तो कोई पत्थर से या फिर लकड़ी से उस पर यहाँ पे मार रहा है तो वो फल जो होता है अपने डंठल से अलग होकर गिर जाएगा। उसी प्रकार जब बिना काल के गर्भ जो होता है गर्भाशय से गर्भाशय से गिर जाता है, उसी को हम गर्भ विच्युति कहते हैं। इसी के लिए बताया कृमिवात अभिघातस्तु, जैसे फल का कृमिवात और अभिघात के कारण बिना काल के गिर जाता है, उसी प्रकार या तो मनुष्य में जो तो रोगों के कारण मिथ्या आहार विहार की वजह से अगर वात कुपित हो जा रहा है या फिर उधर पे कोई कोई आघात हो रहा है या फिर चिंता आदि के कारण जो होता है गर्भ अपने स्थान से गिर जाता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, गर्भ विच्युति कहते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पे हाईलाइट करेंगे, कृमिवात अभिघातस्तु तदेव उपद्रुताम फलम। तो ये आप अगर ये चीज़ आपको आ गया तो आपको ये याद रखना है कृमिवात अभिघात किसका कारण है, ये गर्भ विच्युति का कारण है। तो आप यहाँ पे ये वर्ड हाईलाइट कर लेंगे। फिर बढ़ते हैं आगे, गर्भस्राव और गर्भपात, मेजर डिफरेंस है, इजी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कंफ्यूजिंग है, तो इसको ध्यान से देखेंगे। श्लोक नंबर ट्वेल्व, अचतुर्थो मासात प्रस्रवेत गर्भविच्युता तथा स्थिर शरीरस्य पाता पंचम षष्ठियो। तो यहाँ पे क्या बताया है कि जब गर्भ जो होता है, आपने पढ़ा होगा चौथे मास के पहले गर्भ जो होता है वो स्थिर नहीं रहता है, ठीक है। अगर फोर्थ मंथ के पहले अगर बच, मतलब फोर्थ मंथ के पहले गर्भ जो होता है गर्भाशय से स्राव हो जाता है, गिर जाता है, तो तब तक वो स्थिर नहीं हुआ रहता है, तो हम उसको गर्भ स्राव कहते हैं। गर्भपात क्या होता है, जब स्थिर, स्थिर शरीर का पात हो जाता है तो हम वो कब होता है, पांचवें छठे चौथे महीने के बाद कोई भी गर्भ जो होता है वो जो होता है वो स्थिर होता है शरीर, ठीक है, उसका शरीर बनता है, तब वो जो होता है स्थिर होता है गर्भ फिफ्थ सिक्स मंथ में, चौथे महीने के बाद। तो अगर चौथे महीने के बाद वो गिर रहा है, गर्भ का एबॉर्ट हो रहा है, तो हम उसको गर्भपात कहेंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। यहाँ पे आप पेज के टॉप पर लिख लेंगे कि अगर फोर्थ मंथ के पहले हो रहा है तो वो गर्भ स्राव है, ठीक है। और अगर गर्भ जो होता है फिफ्थ चार मंथ के बाद फिफ्थ सिक्स्थ मंथ में हो रहा है तो वो गर्भपात है। ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखनी है कि गर्भस्राव क्या है और गर्भपात क्या है। मेजर डिफरेंस है, इजी है बट कंफ्यूजिंग होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखनी है। फिर यहाँ पे बताया असाध्य मूढ़ गर्भ के क्या लक्षण है। असाध्य मूढ़ गर्भ के क्या लक्षण है, ये चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे। प्रविद्यति शिरो यातु शीत अंग निरपत्र पत्रपा नीलो उद्भित सिरा हंति स गर्भ स च ताम यथा। अब यहाँ पे क्या बताया, जो स्त्री का मतलब असाध्य मूढ़ गर्भ के क्या लक्षण, अगर स्त्री का जो होता है शरीर जो होता है बहुत अधिक हिलता है या पे, आ, मतलब स्त्री का सिर जो होता है वो अधिक हिलता है या फिर उसके हस्तपाद अंग जो भी सारे शीतल ठंडे पड़ गए हैं, निरपत्रता ठंडे पड़ गए हैं, जो बेहोश होने से सर्व अंग रक्षक में असमर्थ होने से लज्जा रहित सी मालूम पड़े, और या फिर उसके जो होते हैं नीले सिराएं उभर आए, वो जो होती है असाध्य मूढ़ गर्भ के लक्षण बताए गए हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे। फिर यहाँ पे बताया अंत मृत गर्भ, जैसे कोई स्त्री है और उसके अंदर जो होता है, जो गर्भाशय के अंदर जो बेबी है उसकी डेथ हो गई, कैसे कौन से लक्षण होंगे उसके कि उसके अंदर के बच्चे का जो होता है अंदर का डेथ हो गया है। तो ये चीज़ यहाँ पे बताया है कि गर्भ अस्पंदनम के वजह से आवी प्राणा प्रणाश शाव मांडुता, और यहाँ पे बताया भवत्य उच्छ्वास पूतित्वम शूलम च अंतर शिशु। तो यहाँ पे क्या बताया च अंतर्मृत शिशु, यहाँ पे बताया जब गर्भ का जो होता है स्पंदन नहीं होगा, जैसे हम कभी भी जाते हैं, मतलब कोई भी एक प्रेग्नेंट लेडी है वो जाती है अल्ट्रासाउंड के लिए, तो पहले उसका स्पंदन fetal heart fetal heart sound सुनते हैं, अगर वही स्पंदन नहीं आ रहा होगा या फिर जो होता है आवी का नाश, मतलब आवी क्या होता है जो लेबर पेन है, ठीक है, अगर लेबर जैसे उसका नाइन मंथ हो गया उसको लेबर पेन भी नहीं आ रहा है तो वो आवी का नाश हो गया, शरीर जो होता है काला पीला पड़ गया है, श्याव पांडुता हो गया शरीर। भवत्य उच्छ्वास पूतित्वम, अगर वो सांस ले रही है तो बहुत गंदी बदबू, पूती के समान बदबू आ रही है, और शूलम बस्ती में शूल उत्पन्न हो रहा है, तो ये सारी क्या होगी बस्ती शूलम गर्भाशय में शूल हो रहा है तो क्या होगा, उसमें शिशु का जो होता है अंदर मृत हो गया है, ये लक्षण जानना चाहिए। तो ये चीज़ आपको अच्छे से हाईलाइट करनी है, ये पूरा श्लोक आपको इंपॉर्टेंट है, आप इसे हाईलाइट करेंगे। गर्भ का अस्पंदन होगा, आवी का नाश होगा, श्याव पांड होता है, शरीर जो होता है काला पीला पड़ पा हो जाएगा। भवत्य उच्छ्वास पूतित्वम, उसका जो होता है सांस जो होता है पूती के समान गंध आएगा, शूल होगा, बस्ती और उदर में क्या होगा, शूल होगा। तो आपको ये चीज़ जो होता है पूरी इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। फिर यहाँ पे बताया गर्भ मृत्यु का क्या कारण बताया, गर्भ के मृत्यु के कारण के लिए बताया, यही चीज़ आप हाईलाइट करेंगे। मान मानस आगंतुक के वजह से, या तो उसको मानसिक मतलब माता को जो तो शोक है मानसिक, या फिर कोई बाहरी आगंतुक आघात के वजह से, या फिर कोई दुख है उसको, या फिर किसी ज्वर आदि रोग से पीड़ित है, ये चीज़ यहाँ पे बताई है। आप इसे हाईलाइट करेंगे, या फिर वो किसी मानसिक रोग से पीड़ित है, या फिर बाहरी आघात लग गई है, या फिर ज्वर आदि रोग से पीड़ित है। तो ये जो होता है गर्भ के मृत्यु का कारण यहाँ पे बताया गया है। फिर यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट बताई गई है, आचार्य सुश्रुत ने बताया है कि जैसे कोई एक स्त्री है वो प्रेग्नेंट है, ठीक है, और उसको अगर किसी ने मार दिया तो हमको पहले क्या देखना चाहिए कि वो बच्चा का स्पंदन हो रहा है, अगर स्पंदन हो रहा है तो पहले उसको जो होता है बच्चे को बाहर निकालेंगे। तो यही चीज़ यहाँ पे बताइए, विमर्श में देखते हैं। गला घोट कर मारे हुए बस्त के समान मरी हुई स्त्री की कुक्षी यदि स्पंदन करती हो तो उसी समय तत्काल उस कुक्षी का भेदन कर उस जीवित बच्चे को बाहर निकाल लेना चाहिए। तो आचार्य सुश्रुत ने यही बताया कि अगर वो बच्चा जीवित है और स्त्री की डेथ हो गई तो सबसे पहले हमको क्या करना चाहिए, उसको कुश कुक्षी का जो होता है भेदन करके जीवित बच्चे को हमें बाहर निकाल लेना चाहिए। तो इस प्रकार हमारा चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है। आई होप आप सभी को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप नीचे comment सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं, या फिर आप हमारे Instagram page the Ayurveda channel पे जाके फॉलो करके वहाँ पे आप हमें dm कर सकते हैं अपने डाउट्स को। आई होप आप सब बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.